उत्तर प्रदेश में चुनाव को लेकर सरगर्मियाँ बढ़ चुकी हैं। इसी कवायद में राजनीतिक दलों ने प्रदेश के प्रबुद्ध वर्ग को लुभाने का प्रयास भी शुरू हो गया है। अब इसी प्रयास में आम आदमी पार्टी के दौरान मैदान में उतरने जा रही है। राजधानी में प्रेस वार्ता करते हुए आपके उत्तर प्रदेश प्रभारी और राज्यसभा सांसद sanjay singh ने बताया कि UP में आप पार्टी चाणक्‍य विचार सम्‍मेलन करेगी। आप ये सम्मेलन एक अक्टूबर से UP में शुरू करेंगी। इन्हीं सब मुद्दों को लेकर राज्यसभा सांसद sanjay singh ने हमारे संवाददाता से बात की।
पार्टियों की तरह आम आदमी पार्टी भी प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन करने जा रही है। चाणक्‍य विचार समूह, क्या कहना चाहिए?
देखिए, अन्य पार्टियों की तरह नहीं, बल्कि ये कहिए कि aam aadmi party ऐसी पार्टी है जो सभी वर्ग के साथ हो रहे उत्पीड़न और अत्याचार का मुद्दा समय समय पर उठाती रही है। और हमने बार बार ये कहा कि 500 से ज्यादा ब्राह्मणों की हत्याएँ हुई इस सरकार में, प्रभात मिश्रा का फर्जी इनकाउंटर हुआ इस सरकार में, खुशी दुबे का उत्पीड़न हुआ और उनके परिवार के चार ब्राह्मण महिलाओं को जेल में एक बच्चे के साथ सड़ाया जा रहा है, ये मामला उठाया। इंद्रकांत त्रिपाठी व्यापारी की हत्या का मामला उठाया, निर्वेंद्र मिश्रा पूर्व विधायक की हत्या का मामला उठाया। तो ब्राह्मणों के साथ जो उत्पीड़न की घटनाएँ हो रही थी वो समय समय पे हमने उठाया। लेकिन जब भारतीय जनता पार्टी प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन के नाम पे नौटंकी करने निकली तो इनकी सच्चाई बताना जरूरी है। और इसीलिए हरिशंकर पांडे जी के नेतृत्व में, जो हमारे प्रबुद्ध प्रकोष्ठ के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष हैं, पूरे प्रदेश में हम लोग चाणक्‍य विचार सम्‍मेलन करेंगे और उसमें चाणक्य की नीति राजसत्ता को चलाने के लिए क्या थी और इसके साथ साथ जो साढ़े चार वर्षों में इस सरकार का गुनाह रहा है वो लोगों को बताएँगे।
चुनाव आते तभी प्रबुद्ध वर्ग क्यों आ याद आता है? क्या मानते हैं इस नीति पर कि आप सपा को भी
घंटे काम करने वाले लोग हैं, हमसे ये सवाल मत कीजिए। जो लोग चुनाव के समय कुकुरमुत्ते की तरह निकलते हैं उनसे पूछिए। हम तो हमेशा 24 घंटे समाज के लिए समर्पित लोग हैं और हमारा एक एक कार्यकर्ता
चाणक्‍य विचार सम्‍मेलन कर रहे हैं, अन्य वर्गों की चिंता के लिए क्या करेंगे? उनके लिए कोई सम्मेलन आयोजित करेंगे?
समय समय पे किया है हमने, पिछड़े वर्ग के लोगों का सम्मेलन किया, दलित समाज के लोगों का सम्मेलन किया, तो हमने किया है, ऐसा नहीं है। और आगे भी करेंगे। हाथरस कांड पे कौन बोला? जयप्रकाश पाल की हत्या पे कौन बोला? संजीत यादव की हत्या पे कौन बोला? इंद्रकांत त्रिपाठी की हत्या पे भी बोले। तो ऐसा नहीं है कि हमने कोई चिन्हित करके किसी समाज विशेष का मामला उठाया, जहाँ भी उत्पीड़न हुआ वो उठाया। लेकिन अगर किसी समाज को भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं अब बीजेपी वाले, तो, तो बताना पड़ेगा ना इन्होंने साढ़े चार साल में क्या किया है।
तो ये थे हमारे साथ आम आदमी पार्टी के सांसद sanjay singh जी। sanjay singh जी कहना है अन्य पार्टियाँ केवल सम्मेलन करती हैं और भ्रमित करती हैं, छलावा करती हैं। क्या आम आदमी पार्टी हमेशा से प्रबुद्ध वर्ग यानी ब्राह्मण समाज के साथ रही है, उनकी समस्या को उठाती रही है, उनके लिए प्रयास भी करती रही है कि उनकी मांगों के लिए लड़ी है, उनके साथ जो शोषण हुआ उनकी लड़ी है और हमेशा लड़ती आई है और लड़ती रहेगी। क्या मैं पर्सन मन।